हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपके गार्डनर दोस्त। आज आपको इस बहुत ही खूबसूरत से कैक्टस के बारे में आ, बात करूंगी। ये है opuntia monacantha. ओपुंशिया जो है वो बहुत बड़ा जीनस है और उसमें बहुत सारे प्लांट्स आते हैं। उसमें से एक ये है। इसमें देखिए ये नीचे से एक बड़ा सा स्टेम होता है और उस पर ये लंबे लंबे ये भी स्टेम होते हैं। एक्चुअली कैक्टस में ये जो आपको चौड़े चौड़े से दिखते हैं ये स्टेम होता है इनका, और उस वो फ्लैशी स्टेम हो जाता है क्योंकि कैक्टस जो है वो जो है रेगिस्तान में मिलता है जहाँ पर पानी बारिश कम होता है। तो इसके जो स्टेम है ये मॉडिफाई हो जाता है, ऐसे मोटे मोटे से पत्ती टाइप हो जाते हैं और एक्चुअल जो इसकी लीव्स हैं ये छोटे छोटे जो इस पर कांटे दिख रहे हैं वो होती हैं। तो ताकि जो है लीव्स के ऊपर स्टोमेटा होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं जिससे वाटर लॉस होता है प्लांट में, तो उसको रोकने के लिए ये कैक्टस में एक अडेप्टेशन होता है। तो ये देखिए इसमें क्या है, ये बहुत लंबा हो जाता है। अगर ये ज़मीन में लगा दें या बड़े गमले में लगाएं तो पाँच छः फीट तक ऊंचा चला जाता है। और इसको जब भी आप लगाएं तो थोड़े से गहरे गमले में लगाएं, जैसे कम गहरे गमले में हम जो है शैलो पॉट्स में लगाते हैं कैक्टस सक्यूलेंट्स वगैरह, लेकिन ये थोड़ा सा बड़े थोड़े से गहरे, जैसे मैंने इसको नौ इंची के पॉट में लगाया हुआ है। नौ इंची का पॉट का मतलब वो नौ इंच गहरा होता है और उसकी डायमीटर भी नौ इंच होती है। तो ऐसे में लगाया हुआ है तो इसकी रूट को जगह मिलती है फैलने के लिए, क्योंकि ये ऊंचा ज़्यादा बढ़ता है तो इसको नीचे भी रूट्स भी उतनी इसकी फैलती हैं। कैक्टस की रूट्स जो है ना बड़ी अच्छी डेवलप्ड होती हैं, क्योंकि ये जो है वो रेगिस्तान में होता है तो इसकी रूट सिस्टम थोड़ा अच्छा होता है। तो ये देखिए ये इसका जो ये जो साइड वाले जिसको लीव्स कह लें या स्टेम्स कह लें, ऊपर से चौड़ा और ऊपर से भी थोड़ा सा टेपरिंग मतलब कम चौड़ा होता है और नीचे से भी ये ऐसे नीचे की तरफ कम चौड़ा होता चला जा, ऐसे बन जाती है इसकी शेप। नीचे से भी कम चौड़ा टेपरिंग और ऊपर से थोड़ा सा टेपर होता है उसमें, बिल्कुल गोल नहीं है, आगे से लंबाई में है ये। तो इस तरह से होता है, बड़ा खूबसूरत लगता है ये पौधा। इसकी जो ये है, वैसे आप हम कई ओपंशिया देखते हैं उसमें मोटाई भी होती है, इसके जो स्टेम्स हैं ये चपटे चपटे स्टेम्स हैं और अच्छे खूबसूरत लगते हैं। मुझे भी बहुत खूबसूरत लगे इसलिए मैं लाई हूँ ये। और छोटा सा पौधा लाई थी और बड़ा हो गया है। इसको एक्चुअली आप धूप में रखें जहाँ पर हाफ डे सन मिले, आधा दिन की धूप इसको मिले। पूरे दिन की धूप मिलेगी तो हो सकता है इसकी पत्तियों में बर्निंग होने लग जाए, जलने के निशान दिखने लग जाए। मिट्टी इसकी बिल्कुल आपको वेल ड्रेन्ड बनानी है। उसके लिए आप दो हिस्से तो लीजिए रिवर्स हैंड के एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा इसमें खाद का दे दीजिए, वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद कुछ भी, और थोड़ा सा उसमें फंजीसाइड पाउडर डाल दें। ऐसे इसकी जो है वो पॉटिंग मिक्स बना लें ताकि गमले में ड्रेनेज अच्छा हो और पानी ज़्यादा रुके नहीं। जैसे मैं पहले भी कई वीडियोस में बता चुकी हूँ, कैक्टस और सक्यूलेंट्स की जड़ों में पानी रुकना नहीं चाहिए। इनकी जड़ें इसी तरह बनी हुई होती हैं कि पाँच दस मिनट में ये अच्छी तरह से जितना भी आप पानी वानी देते हैं सब ले लेती हैं, और उसके बाद इसमें पानी अगर बहुत ज़्यादा रुकता है तो इसकी जड़ें गल जाती हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि पानी इसको ध्यान से दें। वैसे दूसरे कैक्टस की तुलना में इसको थोड़ा सा पानी ज़्यादा, मतलब अप्रोप्रिएट जिसको कहते हैं मीडियो मॉडरेट पानी चाहिए, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ड्रायर साइड में रखें तो सेफ़ रहते हैं हम। तो और इसकी पत्तियों को हम नहला भी सकते हैं, जैसे गर्मी है ऊपर से पानी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन इसको आधा दिन की धूप मिले ऐसी जगह में से रखें। सर्दियों में क्या होता है, ये फ्रॉस्ट को बर्दाश्त नहीं करता है और बहुत ज़्यादा कम टेम्परेचर होता है तो भी ये बर्दाश्त नहीं करता है, इसलिए सर्दियों में आप इसको थोड़ी सी कवर्ड जगह में रख दें। और जैसे हम राजस्थान में रहते हैं तो मैं इसको सर्दियों में धूप में रहने देती हूँ तो सफिशिएंट रहता है। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा फ्रॉस्ट वगैरह नहीं होता है तो मेरे ये चल जाता है, धूप वाली जगह में आधा दिन की धूप इसको मिलती रहे तो ये मेरे यहाँ चल जाता है। लेकिन अगर आपके यहाँ सर्दियों में फ्रॉस्ट है, टेम्परेचर ज़्यादा नीचे जाता है, तो जितने भी आपके कैक्टस वगैरह होते हैं उनको सर्दियों में कवर्ड जगह में रख दिया करें, किसी बरामदे वगैरह में, या ऊपर कोई शीट डाल दें, कोई छोटी सी जगह बना लें उनके नीचे, ताकि ये ठंड से, कोहरे से, फ्रॉस्ट से बचे रहें। तो और फर्टिलाइज़र की जब मैं बात करती हूँ तो इसमें फर्टिलाइज़र आप जब भी दें, जैसे एक बार तो पॉटिंग मिक्स हमने बना लिया, उसके बाद जब फर्टिलाइज़र दें, जैसे फरवरी में, मार्च में इसका मौसम आ जाता है, तो आप इसमें थोड़ा सा डीएपी और पोटाश डाल दें। जैसे नौ इंच का गमला है तो आधा चम्मच चाय का छोटा वाला डीएपी और आधा चम्मच पोटाश गमले के रिम के साइड साइड में डाल के और फटाफट पानी दे दें। जब भी पोटाश आप डालें किसी पौधे में, साथ के साथ उसमें खाद ज़रूर दे दें, वो सॉरी पानी ज़रूर दे दें, नहीं तो पोटाश से पौधे जल जाते हैं अगर सूखा पोटाश पड़ा रह जाए गमले में। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। प्रोपेगेशन इसका बहुत आसान है, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अभी भी आजकल भी आप इसका प्रोपेगेशन कर सकते हैं। तो कोई भी इसकी स्टेम को, ये जो गोल गोल से अलग अलग दिखते हैं, इनको आ, मैं इस पर वीडियो भी अलग से बना दूंगी। फॉरसेप से अलग कर लीजिए, चिमटी से। चिमटी से इसलिए क्योंकि इसमें बहुत बारीक जो कांटे होते हैं, बहुत बारीक कांटे होते हैं, वो हाथ लगाते ही फटाफट टूट के आपकी स्किन में घुस जाते हैं। आपने ग्लव्स पहने हुए हो ना, उसमें भी घुस जाते हैं और बहुत परेशान करते हैं। अगर ऐसे कांटे कभी लग जाएं किसी कैक्टस के तो आप तेल लगा लें हाथों में और तेल लगा के हाथों को अच्छी तरह से मसल लें, अदरवाइज़ ये किसी तरह से भी नहीं निकलते। सबसे आसान उपाय होता है कि हाथों में तेल लगा के और हाथों को आपस में अच्छी तरह मसल लें। तो इसको आप क्या करें कि फॉर्सेप से, किसी चिमटे की मदद से आ, कोई भी ये साइड वाला जो है, ये छोटे से जो रेड जिस पे पेंट लगा है इस टाइप का, या छोटा सा भी कोई हिस्सा अलग कर लें इसका, और उसको आप ये जैसे छोटा सा हिस्सा दिख रहा है इनको आप फॉर्सेप से अलग, मेरे पास इस टाइम फॉर्सेप नहीं है, नहीं तो मैं दिखा देती, चिमटी से इसको अलग करके और river sand, half river sand और हाफ सैंड मिला के उस मिक्सचर में इसको लगा दें। आजकल बहुत अच्छा मौसम है और इसको किसी ऐसी जगह रखें जहाँ ये ड्राई रहे। बस आप पानी दें, उतना पानी दें, बाकी इसको धूप आधे दिन की या एक दो घंटे की मिले और कहीं कोने में ये पड़ा रहे, इस पर ऊपर से ज़्यादा पानी नहीं आए तो कटिंग्स पे। तो ये कटिंग्स जो हैं वो पंद्रह बीस दिन में इनमें रूट्स आ जाती हैं। ये मौसम इनके लिए अच्छा है। सर्दी में इसकी कटिंग वगैरह ना लगाएं। और बड़ा खूबसूरत लगता है ये, मुझे तो बहुत अच्छा लगा था। और मुझे कई व्यूअर्स ने देख के कहा कि आपके वहाँ पे एक कैक्टस पड़ा हुआ है, उस पर वीडियो बनाइए। तो मैंने कहा चलिए आज इस पे वीडियो बना देते हैं। और देखिए मिट्टी कितनी ड्राई साइड पे मैंने रखी हुई है थोड़ी। आज मुझे पानी देना है, जैसे आज पानी देती हूँ तो नेक्स्ट डे फिर पानी देने वाला हो जाता है। अभी मैं शाम को पानी दूंगी, उससे पहले ही मैंने ये वीडियो बना लिया है। तो इसको पानी, मिट्टी इसकी हल्की सी मॉइस्ट रखें टुवर्ड्स ड्रायर साइड, तो ये आपका बहुत अच्छा चलता है पौधा। देखिए कितना कलर वगैरह इसका मुझे बहुत सुंदर लगता है। इसमें नीचे से एक छोटा सा स्टेम भी होता है, ध्यान से देखें तो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Okay bye.